नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों अठारह सौ इक्यासी में प्रकाशित अँधेर नगरी नाटक जो कि भारतेन्दु हरिश्चंद्र ने लिखा है, आइए इसकी एक एक लाइनों को पढ़ते हैं। और दोस्तों नेट जेआरएफ में इनकी एक एक लाइनों को भी पूछा जा रहा है और उसके क्रम को पूछ लिया जा रहा है, जो कि बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं प्रथम अंक। इसमें स्थान है प्रथम अंक का बाह्य प्रांत। महंत जी दो चेलों के साथ गाते हुए आते हैं। सब राम भजो राम भजो राम भजो भाई, राम के भजे से गणिका तर गई, राम के भजे से गीध गति पाई, राम के नाम से काम बनै सब, राम के भजन बिनु सबहि नसाई, राम के नाम से दोनों नयन बिनु सूरदास भये कविकुल राई, राम के नाम से घास जंगल की तुलसी भय भज रघुराई। महंत बच्चा नारायण दास, यह नगर तो दूर से बड़ा सुंदर दिखाई पड़ता है, देख कुछ भिक्षा उच्छा मिले तो ठाकुर जी को भोग लगाए और क्या। नारायण दास, गुरु जी महाराज, नगर तो नारायण के आश्रय से बहुत ही सुंदर है, जो है सो पर भिक्षा सुंदर मिले तो बड़ा आनंद होए। महंत, बच्चा गोवर्धन तू पश्चिम की ओर जा और नारायण पूरब की ओर जाएगा, देख जो कुछ सीधा सामग्री मिले तो श्री सालग्राम जी का बाल भोग सिद्ध हो। तो दोस्तों आप यहाँ याद कीजिएगा कि गोवर्धन दास पश्चिम में जाता है और नारायण दास पूरब की ओर। इसे पूर्ण रूप से याद कर लीजिए क्योंकि हो सकता है आगे पूछा जाए। गोवर्धन दास, गुरुजी मैं बहुत सी भिक्षा लाता हूँ, यहाँ के लोग तो बड़े मालदार दिखाई पड़ते हैं, आप कुछ चिंता मत कीजिए। महंत, बहुत लोभ मत करना, देखना हाँ, लोभ पाप का मूल है, लोभ मिटावत मान, लोभ कभी नहीं कीजिए या मैं नरक निदान। गाते हुए सब जाते हैं। तो दोस्तों दूसरा अंक है, इसका स्थान है बाजार। तो चलिए इसको पढ़ते हैं। तो दोस्तों इसमें जो है सभी जो पात्र हैं सभी अपनी बातें गाकर कहते हैं। ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि सभी पात्र गाकर कहते हैं या नहीं दूसरे अंक के, तो इसके सभी पात्र लगभग गाकर ही अपनी बात कहते हैं। तो चलिए पहला पात्र इसमें प्रस्तुत है कबाब वाला, जो कि कबाब बेचता है और वह गाना गाता है अपने कबाब को बेचने के लिए। कबाब गर्मा गरम मसालेदार चौरासी मसाला बहत्तर आँच का, कबाब गरमा गरम मसालेदार, खाए सो होठ चाटे, न खाए सो जीभ काटे। कबाब लो कबाब का ढेर, बेचा टके सेर। घासीराम। चने जोर गरम चने बनावे घासीराम, जिनकी झोली में दुकान। चना चुरमुर चुरमुर बोले, बाबू खाने को मुँह खोले। चना खावे तौकी मैना, बोले अच्छा बना चबैना। चना खाए गफूरन मुन्नी, बोले और नहीं कुछ सुनना। चना खावे सब बंगाली, जिनकी धोती ढीली ढाली। चना खाते मियाँ जुलहे, दाढ़ी हिलती गाय बहाए। चना हाकिम सब जो खाते, सब पर दूना टिकस लगाते। चने जोर गरम टके सेर। नारंगी वाली। नारंगी ले नारंगी, सिलहट की नारंगी, बुटवल की नारंगी, रामबाग की नारंगी, आनंदबाग की नारंगी, भाई नींबू से नारंगी, मैं तो पिय के रंग न रंगी, मैं तो भूली लेकर संगी, नारंगी ले नारंगी। कंवला नींबू मीठा नींबू, रंग रंगतरा संगतरा, दोनों हाथों लो नहीं पीछे हाथ ही मलते रहोगे। नारंगी ले नारंगी, टके सेर नारंगी। हलवाई। जलेबिया गर्मा गरम ले, सेव इमरती लड्डू, गुलाब जामुन, खुरमा बुंदिया, बर्फी, समोसा, पेड़ा, कचौड़ी, दालमोट, पकौड़ी, घेवर, गुपचुप, हलवा ले हलवा मोहन भोग, मोयनदार कचौड़ी, कचाका हलवा नरम चभाका, घी में गरक चीनी में तरातर चाशनी में चभाचभ ले भूर का लड्डू। जो खाए सो भी पछताए, जो न खाए सो भी पछताए। रेवड़ी कड़ाका पापड़ पड़ाका, ऐसी जात हलवाई जिसके छत्तीस काम है भाई। जैसे कलकत्ते के बिल्सन मंदिर के भरत मंदिर के भितरिये, वैसे andhernagari के हम सब समाज ताजा। खाजा ले खाजा, टके सेर खाजा। कुंजड़िन। ले धनिया मेथी सोआ पालक चौराई बथुआ करेमू, नुनिया कुल्फा, कसारी चना, सरसों का साग, मरसा ले मरसा ले बैगन लौवा कोहड़ा आलू अरुई बंडा नेनुआ सूरन राम तरोई मुरई ले आदि मिर्चा लहसुन प्याज टिकोरा ले फालसा खिन्नी आम अमरूद निबुआ मटर होरहा। जैसे काजी वैसे पाजी, रैयत राजी टके सेर भाजी। ले हिंदुस्तान का मेवा फूट और बैर। मुगल।
बादाम, पिस्ते, अखरोट, अनार, बिहदाना, मुनक्का, किशमिश, अंजीर, आबजोश, आलू बुखारा, चिलगोजा, सेब, नाशपाती, बिही, जर्दा, अंगूर का पिटारी। हमारा ऐसा मुल्क जिसमें अंग्रेज का भी दांत खट्टा हो जाए। नाहक को रुपया खराब किया, बेवकूफ़ बना हिंदोस्तां का आदमी। लकलक हमारे यहाँ का आदमी, बुम्बुक बुम्बुक लो सब मेवा टके सेर। पाचक वाला। दोस्तों यहाँ पिछली बार ही पूछा गया था पाचक वाले की जो पंक्तियाँ हैं, तो इसे आप पढ़ लीजिए एक बार फिर से अच्छे से इसको याद कर लीजिए। चूरम अमल बेत का भारी, जिसको खाते कृष्ण मुरारी। मेरा पाचक है पचलोना, जिसको खाता श्याम सलोना। चूरन बना मसालेदार, जिसमें खट्टे की बहार। मेरा चूरन जो कोई खाए, मुझको छोड़ कहीं न जाए। हिंदू चूरन इसका नाम, विलायत पूरन इसका काम। चूरन जब से हिंद में आया, इसका धन बल सभी घटाया। चूरन ऐसा हट्टा कट्टा की ना दांत सभी का खट्टा। चूरन दाल चना की मंडी, इसको खाएगी सब रंडी। चूरन अमले सब जो खावे, दूनी रिश्वत तुरंत पचावे। चूने नाटक वाले खाते, इसकी नकल पचा कर लाते। चूरन सभी महाजन खाते, जिससे जमा हजम कर जाते। चूरन खाते लाला लोग, जिसको अखिल अजीरन रोग। चूरन खावे एडिटर जाज, जिनके पेट पचे नहीं बात। चूरन साहेब लोग जो खाता, सारा हिंद हजम कर जाता। चूरन पुलिस वाले खाते, सब कानून हजम कर जाते। ले चूरन का ढेर बेचा टके सेर। मछली वाली। मछरी ले मछरी मछरिया एक टके कै बिकाय। लाख टका कै बाला जोबन गाहक सब ललचाया। नैन मछरिया रूप जाल में देखत ही फंस जाए। बिनु पानी मछरी सो बिरहिया मिले बिना अकुलाए। जात वाला। ब्राह्मण। जात ले जात टके सेर जात, एक टका दो हम अभी अपनी जात बेचते हैं टके के वास्ते। ब्राह्मण से धोबी हो जाए और धोबी को ब्राह्मण कर दें टके के वास्ते। जैसी कहो वैसी व्यवस्था कर दें टके के वास्ते। झूठ को सच करे टके के वास्ते। ब्राह्मण से मुसलमान टके के वास्ते। हिंदू से क्रिस्तान टके के वास्ते। धर्म और प्रतिष्ठा दोनों बेचे टके के वास्ते। झूठी गवाही दे टके के वास्ते। पाप को पुण्य माने टके के वास्ते। नीच को भी पितामह बनावे। वेद धर्म कुल मर्यादा सच्चाई बढ़ाई सब टके से लुटाए दिया अनमोल माल ले टके सेर। बनिया।
आटा, दाल, लकड़ी, नमक, घी, चीनी, मसाला ले टके सेर। बाबा जी का चेला गोवर्धन दास आता है और सब बेचने वालों की आवाज़ सुन सुनकर खाने के लिए आनंद में बड़ा प्रसन्न होता है। गोवर्धन दास क्यों भाई बनिए, आटा कितने सेर? बनिया टके सेर। गोवर्धन दास और चावल? बनिया टके सेर। गोवर्धन दास और चीनी? बनिया टके सेर। गोवर्धन दास और घी? बनिया टके सेर। गोवर्धन दास सब टके सेर, सचमुच? बनिया हाँ महाराज, क्या झूठ बोलूँ। गोवर्धन कुंजड़िन के पास जाकर, क्यों माई भाजी क्या भाव? कुंजड़िन बाबा जी टके सेर, नेनुआ, मुरई, धनिया, मिर्चा, साग सब टके सेर। गोवर्धन दास सब भाजी टके सेर, वाह वाह बड़ा आनंद है, यहाँ सभी चीज टके सेर। हलवाई के पास जाकर, क्यों भाई हलवाई, मिठाई कितने सेर? हलवाई बाबा जी लड़ुआ, जलेबी, गुलाब जामुन, खाजा सब टके सेर। गोवर्धन दास वाह वाह बड़ा आनंद है, क्यों बच्चा मुझसे मसखरी तो नहीं करता, सचमुच सब टके सेर? हलवाई हाँ बाबा जी सचमुच सब टके सेर, इस नगरी की चाल ही यही है, यहाँ सब चीज़ टके सेर बिकती है। गोवर्धन दास क्यों बच्चा, इस नगर का नाम क्या है? हलवाई andhernagari। गोवर्धन दास और राजा का क्या नाम है? हलवाई चौपट राजा। गोवर्धन दास वाह वाह, अँधेर नगरी चौपट राजा, टके सेर भाजी टके सेर खाजा। यही गाता है और आनंद से बगल बजाता है। हलवाई तो बाबा जी कुछ लेना देना हो तो लो दो। गोवर्धन दास बच्चा भिक्षा मांगकर सात पैसे लाया हूँ, साढ़े तीन सेर मिठाई दे दे। गुरु चेले सब आनंद पूर्वक इतने में छक जाएंगे। हलवाई मिठाई तौलता है। बाबा जी मिठाई लेकर खाते हुए और andhernagari गाते हुए जाते हैं। यवनिका गिरती है।
तो दोस्तों आज के इतना ही। चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करें। जय हिंद।